तो बच्चों, आज हम class4th की हिंदी की वर्कशीट नंबर 24 सॉल्व करेंगे। पाठ है बजाओ खुद का बनाया बाजा। पहला क्वेश्चन है, पाँच वाद्य यंत्रों के नाम लिखो। वाद्य यंत्र बच्चों वो होते हैं जिन्हें हम हाथ से या फिर मुंह से बजाते हैं। पहला है सितार, गिटार, बांसुरी, ढोलक, शहनाई। अगला क्वेश्चन है, क्या आप कोई बाजा बना सकते हैं? अगर हाँ तो उसका नाम लिखिए और चित्र बनाइए। तो मैंने यहाँ लिखा है, हाँ मैं नारियल के खोल और कागज़ की मदद से तबला बना सकती हूँ। बच्चों ये ब्राउन कलर का जो है ये नारियल का खोल है और ऊपर वाइट कलर का कोई मोटा कागज़ आप चिपका सकते हो फेविकोल की मदद से, या फिर रस्सी से बांध भी सकते हो कागज़ को, और फिर उस पर ब्लैक कलर से ऐसे बीच में डिज़ाइन करके आप उसे हाथों से बजा सकते हो। मैं आगे आपको इसकी पिक्चर भी दिखा दूंगी। क्वेश्चन थ्री है, आपको कौन सा बाजा बजाना अच्छा लगता है और क्यों? मुझे बांसुरी बजाना अच्छा लगता है। आपको जो बाजा बजाना अच्छा लगता है आप वो लिख सकते हैं और क्यों अच्छा लगता है वो भी लिख सकते हैं। और मुझे इसलिए अच्छा लगता है बांसुरी बजाना क्योंकि उसकी धुन से मेरा मन मंत्र मुग्ध हो जाता है। देखिए यहाँ पे तबले की दिया हुआ है कि किस तरीके से बनाना है। ये नीचे नारियल का खोल दे रखा है, ऊपर से पेपर को चिपका के और उसके नारियल के खोल पर इस तरीके से वाइट वाइट सी स्ट्रिप्स लगाकर आप अपना तबला बना सकते हो और बजा भी सकते हो। ठीक है बच्चों, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाद्य यंत्रों के नाम लिखिए। तो हमारा पहला है एक तारा। पहला वाद्य यंत्र एक तारा है जिसमें बच्चों एक ही तार होता है और इसे दूसरे तार की मदद से बजाया जाता है। नेक्स्ट है शहनाई और अगला है ढोलक, सितार। बच्चों सितार में बहुत सारे तार होते हैं जिसे हम हाथ की मदद से बजाते हैं। सारंगी, सारंगी में भी हम इस दूसरे तार की मदद से उसे बजाते हैं। हारमोनियम, इसे हम डायरेक्ट हाथ से बजाते हैं और तबला, बांसुरी। ओके बच्चों, थैंक यू।